हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो से में हम class 9th mathematics chapter number 11 construction का इंट्रोडक्शन पार्ट लेके आए हैं और ये इंट्रोडक्शन का भी पार्ट 1 है। ये जो इंट्रोडक्शन का पार्ट 1 है वो आपको एक्सरसाइज 11.1 को सॉल्व करने के लिए हेल्प करेगा। ठीक है, तो इंट्रोडक्शन भी हम पार्ट में लाएंगे ताकि ये जो एक्सरसाइज के जो पहले चीज़ें हमें जाननी ज़रूरी होती हैं उस तरीके से मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, सो अगर ये इंट्रोडक्शन वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया तो आप एक्सरसाइज 11.1 को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। सो बेसिक construction का तीन चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी हैं एक्सरसाइज 11.1 को सॉल्व करने से पहले। ठीक है, और इसमें कुछ भी और भी एक्स्ट्रा मैं आपको सिखाऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं पहला construction जो है 11.1 का बेसिक construction में, to construct of bisector of a given angle. अगर आपको कोई भी एक एंगल गिवन है तो उसको आप कैसे बाइसेक्ट करके करेंगे, कैसे बनाते हैं, वो आपको पता करना है। वो आपको क्या करना है, पता करना है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन के तरीके से आप इसे लीजिए। सो सबसे पहले कभी भी जब आप construction करते हैं तो आपको जो यूज़ करना होता है पेंसिल। पेंसिल की जो नोक है वो आपकी शार्प होनी चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि आप बार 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 खींच रहे हो, ऐसा नहीं। और जो ये निप होती है ना, इसकी और इसकी निप आप जब इस पर रखोगे तो वो एकदम पैरेलल, एकदम एक ही सीध में होनी चाहिए। अगर ये ऊपर नीचे होगी तो आपका construction बिल्कुल सही नहीं बनेगा, कुछ ना कुछ कमी ज़रूर रह जाएगी। तो ये जो दोनों निप है वो एकदम सीध में होने चाहिए। आप चेक करने के लिए इस पर रख के देख सकते हो। और ये ढीली नहीं होनी चाहिए, ये बिल्कुल कसी हुई होनी चाहिए, टाइट होनी चाहिए। ठीक है, ये आ रहा समझ में। चलिए, पहला जो टॉपिक हमारा है to construct the bisector of a given angle. ठीक है, अब कोई सा भी एक गिवन एंगल बना लीजिए। सपोज करो एक गिवन एंगल मैं बना रहा हूँ। ठीक है, ऑब्वियसली इसके बीच कुछ ना कुछ एंगल बनेगा। इसके बीच ये देखो, इनके बीच कुछ ना कुछ एंगल तो ज़रूर बना है। ठीक है, अब ये जो गिवन एंगल बना है इसका नाम दे देता हूँ मैं, लाइन का नाम दे रहा हूँ मैं। ये ए है, ये बी है और ये सी है। मेरे पास जो गिवन एंगल है, ठीक है, मैं पेन से लिखता हूँ इस चीज़ों को। जो मेरे पास गिवन एंगल है वो मेरे पास क्या है, CBA। ठीक है, इस गिवन एंगल का मेरे को क्या निकालना है, बाइसेक्टर निकालना है, मतलब इसका आधा निकालना है। ठीक है, इसका आधा निकालना है। सो देखो क्या होता है, ये देखो एक तरीका तो यह है, ये कोई सा भी एक एंगल है। आप क्या करो, ये जो बी पॉइंट है ना, जहाँ से एंगल मेजरमेंट हम करते हैं, इस पॉइंट पे रखो नोक। ठीक है, और यहाँ से एक आर्क खींचो।
ठीक है, ये मैंने आर्क खींचा। अब इस आर्क को बिना हिलाए डुलाए, बिल्कुल भी नहीं हिलाना है, इस निप को यहाँ पे रखो, ये जो कट पॉइंट मिला है यहाँ से भी एक आर्क खींचा और इसी को बिना हिलाए डुलाए इसी पॉइंट पे यहाँ पर रखो और यहाँ से भी हमें एक आर्क खींचना है। जैसे ही हम आर्क खींचेंगे यहाँ पर देखो एक कट पॉइंट मिलेगा, इस कट पॉइंट को और इस बी वाले पॉइंट को हमें मैच कर देना है। ठीक है, इस पॉइंट को, इस बी वाले पॉइंट को और इस पॉइंट को क्या कर देना, मैच। अब ये जो एंगल बना है आप एंगल मेजरमेंट कर सकते हो, यहाँ पर जो एंगल है और इधर जो एंगल बना है वो बिल्कुल सेम है, आप माप के भी देख सकते हो। तो इतना आसान होता है, ठीक है, इतना आसान होता है। तो सबसे पहले हमने ये माना कि ये मेरा ABC है, ये पहले ई, जब हमने आर्क खींचा था तो इसे एक पॉइंट यहाँ मिला, एक पॉइंट यहाँ मिला, इसे डी बोल देता हूँ, इसे ई बोल देता हूँ और इस कट वाले पॉइंट को मैं एफ बोल देता हूँ। तो ये तो हो गई तरीके। सीधी सी बात अगर मैं रफ में करके दिखाऊं तो सबसे पहले आपको कोई गिवन एंगल दे रखा होगा, ठीक है, यहाँ पर पॉइंट रखना है, एक आर्क खींचना है, उसी आर्क को बिना हिलाए डुलाए इस यहाँ पर निप रख के यहाँ पे आर्क लगानी है, यहाँ पर निप रख के यहाँ पर एक आर्क लगानी है, फिर इस पॉइंट को और इस पॉइंट को मैच कर देना है, आपको आपका जो भी गिवन एंगल दिया होगा उसका बाइसेक्टर आपको मिल जाएगा। ये प्रोसीजर होता है, ठीक है। आप इस चीज़ को आप construction की मदद से लिख भी सकते हो। construction बेसिकली क्या होता है, जो भी चीज़ आपने की उसे अपने वर्ड्स में लिख देना स्टेप वाइज, ठीक है। स्टेप 1 हमें क्या दे रखा था, गिवन एंगल। गिवन एंगल हम क्या दे रखा था, CBA या ABC जो लिखना चाहो तो। स्टेप 2 पे आपने क्या किया, स्टेप 2 पे हमने एक आर्क खींचा, draw a arc, draw a arc from point B, we get 2 points, हमें 2 पॉइंट्स मिले। मैं बहुत ही साधारण वर्ड्स का यूज़ कर रहा हूँ। We get 2 points D and E. Step 3, उसी आर्क को similar हो, then same range of arc draw from point D and E, we get a intersecting point. Intersecting point हमें क्या मिल जाएगा, F। ठीक है। स्टेप 4 पे आपको क्या मिलेगा, join F and B, we get our bisector angle.
ठीक है, इस तरीके से हमें हमारा बाइसेक्टर एंगल मिल जाएगा, जो कि होगा FBA या फिर CBF। तो बाइसेक्टर एंगल क्या हो जाएगा, बाइसेक्टर एंगल हो जाएगा FBA या फिर FBC, और ये दोनों इक्वल होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको किसी भी गिवन एंगल का बाइसेक्टर निकाल सकते हो। यानी कि कोई भी आपको गिवन एंगल है, जैसे कि 60 गिवन है तो आप 30 बना सकते हो, 90 गिवन है तो 45 बना सकते हो, या फिर 120 गिवन है तो आप 60 बना सकते हो। कोई भी एंगल गिवन है तो उसका हाफ बन जाएगा इस तरीके से। ठीक है, ओके, नेक्स्ट construction पे आते हैं। ठीक, ये जो construction है वो आपका है 11.2 बेसिक्स में। To construct the perpendicular bisector of a line segment. हमारे पास कोई लाइन सेगमेंट होगा, उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाया जाता है। ठीक है, बहुत ही इजी है। तो सबसे पहले सपोज करो हमारे पास लाइन और लाइन सेगमेंट अलग होता है, है ना। आपको पता है लाइन और लाइन सेगमेंट अलग होता है। मैं आपको बाय एग्जांपल देता हूँ, आप अगर आप बाय the way आपको नहीं पता है तो, जैसे कि ये लाइन है, लाइन होता है ये कभी ख़त्म नहीं होती, चलती रहती है। और लाइन सेगमेंट क्या होता है, उस लाइन का एक स्पेसिफिक टुकड़ा। जैसे कि मैंने ये लाइन है ना, ये लाइन है, ख़त्म हो रहा है, मैंने यहाँ से और इसको फिक्स कर दिया, ए और बी बोल दिया। ठीक है, ये मेरा क्या हुआ, ये वाला पार्ट मेरा हुआ लाइन सेगमेंट, जैसे कि AB, ये मेरा हुआ लाइन सेगमेंट। तो लाइन और लाइन सेगमेंट दो अलग अलग चीज़ होता है, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ होती हैं। ठीक है, सो हमारे पास एक लाइन है, सेगमेंट है। सपोज करो लाइन सेगमेंट किसी भी लेंथ का ले सकते हैं। अभी मैं एक लेंथ ले रहा हूँ, ये कोई सब एक लाइन ले ली मैंने, इस पॉइंट को ए बोला, इस पॉइंट को बी बोला, ये मेरा लाइन सेगमेंट है। इस लाइन सेगमेंट का मेरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। बाइसेक्टर का मतलब आप समझ रहे हैं ना, बाइसेक्टर क्या काम करता है, बीचों उनको दो टुकड़ों में बांट देता है, इक्वल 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 दो टुकड़ों में बांटता है चीज़ों को, उसे हम बाइसेक्टर बोलते हैं। तो जो हमें बाइसेक्टर निकालना है वो बाइसेक्टर होना चाहिए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ठीक है ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना है तो देखो क्या करना है, सीधी सी बात है। आप ए पॉइंट पे ये जो आर्क है ना, उसको आपको आधे से ज़्यादा लेना है, आधे से ज़्यादा है या आधे से ज़्यादा ले लिया, ये वाला आर्क ए पॉइंट पे रखे, इधर से एक बार खींचो और वही आर्क नीचे भी जाएगा यूँ। ठीक है, इसको बिना हिलाए डुलाए आप वही आर्क को बिना हिलाए डुलाए पॉइंट इस निप को रखना है बी वाले पॉइंट पे। ठीक है, और यहाँ से भी खींच देना है।
देखो आपको दो कट पॉइंट मिल गए, मिल गए कट पॉइंट। अब इनको नाम दे दो, इस वाले कट पॉइंट को नाम मैं दे देता हूँ सी और इस वाले कट पॉइंट को मैं नाम देता हूँ डी। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ये जो कट पॉइंट सी और डी मिले हैं इनको क्या कर दूँ, कट पॉइंट बोलो, इंटरसेक्टिंग पॉइंट बोलो, इनको आपस में मीट कर दो। ठीक है, तो ये हमारे बन गए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इनके बीच जो एंगल बनेगा ना वो 90 डिग्री का बनेगा। इन सब के बीच में जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, 90 डिग्री का। इन सब के बीच जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 90 डिग्री का। ठीक है, तो ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। और साथ ही साथ दोनों तरफ की जो डिस्टेंस है ना, इधर भी जितनी डिस्टेंस है देख रहे हो आप, और इधर भी उतनी ही डिस्टेंस होगी। ये देखो 4.5 4.5 दोनों तरफ। तो ये बन गया मेरा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री का एंगल बनेगा और दोनों तरफ सेम चीज़ों में बांट देगा। तो ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ठीक है, तो इसका construction वगैरह लिखना चाहो तो लिख सकते हो। जो जो चीज़ हम करते हैं वही हमारा construction के स्टेप्स बन जाते हैं। ठीक है, पहले हमने लाइन ए बी ली, ठीक है, फिर हमने एक आर्क खींचा ए पॉइंट से ऊपर और उसी साइड नीचे, फिर उसी सिमिलर आर्क को हमने बी पॉइंट पे रखे, दूसरा की इधर एक आर्क खींचा तो वो डी पॉइंट और सी पॉइंट पे कट करेगा, फिर सी और डी को मीट कर देंगे तो हमें हमारा रिक्वायर्ड बाइसेक्टर मिल जाएगा। ठीक है, आ गया समझ में। ये हमारा construction 11.2 था। I hope आपको समझ में ज़रूर आया हो। अब आ जाओ नेक्स्ट, कह रहे हैं construction to construct an angle of 60 degree at the initial point of a given ray. ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। हमारे पास क्या बोला है कि आपको एक इनिशियल रे गिवन है। ठीक है, इनिशियल रे मतलब रे है, किरण है। ठीक है, ये ले लिया, एक इनिशियल रे है, इस पॉइंट से यहाँ से इधर जा रही है, ये रे है। रे का मतलब होता है किरण, जो ख़त्म नहीं होती है, किरण हिंदी में बोलते हैं क्या, किरण। एक कोई किरण है, उसके इनिशियल पॉइंट से आपको क्या ड्रॉ करना है, 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है। ठीक है, 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा। तो देखो क्या करना है, कोई सा भी छोटा लो थोड़ा बड़ा लो, वो आप पे डिपेंड करता है। कोई सा भी एक आर्क ले लो, जैसे मैंने इतना बड़ा आर्क लिया है, मैं इनिशियल वाले पॉइंट पे इस निप को रखूँगा। ठीक है, इस रे का नाम भी दे दो कुछ, इस रे का नाम मैं ए और बी बोल देता हूँ, और इनिशियल पॉइंट इसका क्या मान लिया मैंने, ए मान लिया। अब निप को आपको ए वाले पॉइंट पे रखना है, ये रखा मैंने ए वाले पॉइंट पर, और आपको एक आर्क ड्रॉ करना है।
जैसे ही आप आर्क ड्रॉ करोगे तो आपको एक पॉइंट कट वाला पॉइंट मिला, इस पॉइंट को सी बोल दोगे। सेम आर्क, इसको बिना हिलाए डुलाए इसी आर्क को फिर से आपको सी वाले पॉइंट पर रखना है और आपको एक आर्क खींच देना है सिमिलर टाइप का, सेम रेंज का। उसी आर्क को इसी माप का आर्क सी पे रख के मैंने दोबारा खींच दिया तो मेरे को एक कट पॉइंट फिर से मिला। इस कट पॉइंट का नाम मैं डी बोल देता हूँ। अब आपको क्या करना है, इन दोनों पॉइंट डी पॉइंट और ए पॉइंट को मीट करना है। ये ए पॉइंट है और ये डी पॉइंट है, मीट कर दिया। इनके बीच जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 60 डिग्री। अब 60 की मदद से आप क्या बना सकते हो, कौन सा एंगल बना सकते हो 60 डिग्री की मदद से, 30 डिग्री, है ना। इसका बाइसेक्टर कर दोगे 30 बन जाएगा। बाइसेक्टर के लिए यहाँ पर रखो आर्क, इधर बढ़ा दो, अभी मैंने सिखाया था। इस बार फिर इसको बिना हिला डुला डी पर रखो, इधर बढ़ा दो, फिर इन पॉइंट को मिला दो, तो ये आपका क्या बन गया, 60 का हाफ, इधर वाला 30 बन गया, है कि नहीं, बन गया 30। सो इस तरीके से हमें चीज़ें करनी चाहिए। एक्सरसाइज 11.1 को सॉल्व करने पे आपके NCERT में तो बस तीन ही चीज़ दे रखी हैं, बेसिक चीज़ें जो मैंने अभी आपको समझा दी है और आपको आ भी गई होगी I am sure. But कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, जैसे कुछ और एंगल 30 बन जाएगा, 60 का 30 होता है, अभी मैंने सिखा भी दिया। बट मैं आपको कुछ एंगल अपनी तरफ से और सिखा देना चाहता हूँ, जैसे कि 45, जैसे कि 90, जैसे कि 120। ठीक है, कुछ एंगल मैं और सिखाऊंगा, 120 सिखाऊंगा, 90 सिखाऊंगा और 45 सिखाऊंगा, जिनकी हमें बार बार ज़रूरत पड़ती है। 60 का तो सीख ही गए हम, ठीक है, 60 का तो हम सीख ही गए हैं। अब इन तीन एंगलों को मैं बनाना और सिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम बनाएंगे 120। ठीक है, पहले अब हम क्या बनाएंगे 120। तो देखो मैंने लाइन खींची, ये मैंने लाइन ले ली। ठीक है, 120 बनाना बहुत आसान है। ये इसका इनिशियल पॉइंट है, यहाँ रखा, एक आर्क ले लिया और इस आर्क को मैंने खींच दिया। ठीक है, एक कट पॉइंट मिला यहाँ पर, इसको एक ड्रॉ किया, ये बन गया 60। इसको फिर यहाँ पर रखे, यहाँ पर फिर घुमाओ, ये बन गया 120। इधर करूँगा तो फिर 180 बन जाएगा, 60-60 का डिफरेंस है। ठीक है, 60, 120। अब आपको ये जो 120 का जो कटिंग पॉइंट मिला है, ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है, इनको मीट कर दो, ये बन गया 120। इनके बीच का जो एंगल बनेगा ना वो 120 का बनेगा।
ठीक है, आप चाहे माप के देख सकते हो। तो 120 बन गया। ठीक है, पेंसिल दिख नहीं रहा है, पेन डार्क है तो पेन का दिखेगा ना, वीडियो के लाइट के कारण ना ये जो पेंसिल है वो आपको धुंधली दिख रही होगी। सो समझ लेना, क्योंकि construction आपको एग्जाम में ना पेंसिल से ही बनाना है, पेन से नहीं। ओके, अब आ जाते हैं नेक्स्ट। मैंने आपको 120 का सिखा दिया, अब आपको मैं 90 का सिखाऊंगा कि 90 का कैसे बनाते हैं। ध्यान से देखिएगा, बस आपसे रिक्वेस्ट है। सो देखो, सबसे पहले मैंने क्या लिया, एक लाइन ले ली, ध्यान से देखते रहिएगा। पहले 90 बन जाएगा तो 90 का हाफ 45 आराम से बन जाएगा। सो बेसिकली 90 सीखना ज़्यादा ज़रूरी है। ये इसका इनिशियल पॉइंट है, एक आर्क ले लिया मैंने, डाला। ठीक है, पहले बनाना है मेरे को 60 बन गया, फिर मेरे को बनाना 120 बन गया 120। इसी आर्क को आगे और घुमा दो, ऊपर ऊपर की ओर बढ़ा दिया, 120 बनाते हुए ऊपर बढ़ा दिया। ठीक है, अब उसको छेड़ना नहीं है, उसी मेजरमेंट का सारा होगा, ध्यान रखना है। अब ये वाली निप आपको यहाँ रखनी है इस वाले पॉइंट पे, और यूँ घुमा देना है, आर्क खींच दिया। और इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को आपको क्या करना है, मीट कर देना है, मिला देना है। तो ये देखो जो एंगल है वो कितना है, 90 डिग्री का है। ठीक है, ये वाला एंगल कितना बन गया, 90 डिग्री। अब आपको 45 बनाना है तो इसका बाइसेक्टर निकाल लो, आधे से ये यहाँ पर ले लो, ये ले लिया, इसकी मेजरमेंट ले ली। अब ये एंगल यहाँ से घुमाया, इसी पॉइंट को यहाँ पर रखें, इधर से कर दिया। ठीक है, कट पॉइंट मिल गया, इस इनिशियल पॉइंट से मिला दो, तो ये वाला जो एंगल है बीचों बीच वो कितना बनेगा, 45। आप बना के माप के देख सकते हो। मेरे पास अभी कंपास नहीं है तो मैं माप के दिखा नहीं पा रहा हूँ, और इसी वजह से मैं 11.1 को भी सॉल्व नहीं कर पा रहा हूँ। कंपास होता तो मैं इसी के साथ साथ 11.1 को भी सॉल्व कर देता। तो आज के इस वीडियो में हमने पूरा बेसिक सीख लिया है। 11 पॉइंट को करने से पहले construction का जो बेसिक पार्ट है वो हमने सीख लिया है। ठीक है, I hope समझ में ज़रूर आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम 11 पॉइंट को डिटेल में हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, 5 के 5। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।